नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 maths का चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे, ठीक है आज। और चैप्टर नंबर 2 है आपका Polynomials, जिसको आप हिंदी में बोलते हैं बहुपद, ठीक है, Polynomials. तो देखिए Polynomials का जो चैप्टर है आपने ये नाइन्थ में भी जरूर पढ़ा होगा, वहां पर भी नाइन्थ की क्लास में भी जो NCERT बुक है उसमें ये Chapter-2 से ही है, ठीक है। तो वहां पे आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी मैं एक Basic Concept आपका क्लियर करने के लिए एक बार थोड़ा सा रिवाइज करेंगे इस वाली वीडियो में, ठीक है। तो ये जो आपका जो वीडियो रहेगा ये केवल केवल आपका Basic Concept पर रहेगा, उसके बाद हम एक्सरसाइज भी करवाएंगे, ठीक है। तो जब आपका Basic Concept एक बार क्लियर हो जाएगा तो आपको एक्सरसाइज आराम से आ जाएगी, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं Polynomials. तो देखिए सबसे पहले वर्ड आता है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आप 7 8 9 से सुनते हुए आ रहे हैं कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन किसको बोलते हैं, जिसमें जो है वेरिएबल का यूज होता है। अब वेरिएबल क्या क्या होते हैं, एक्स हो सकता है, वाई हो सकता है, जेड हो सकता है, ठीक है, एस हो सकता है, टी हो सकता है। मतलब इस तरह के जो सिंबल होते हैं जहां पे एस आएगा, टी आएगा, यू आ सकता है, वी आ सकता है, इस तरह के जो चीजें होती हैं, ठीक है, इस तरह के जो वेरिएबल होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल, और इनसे मिलकर क्या बनती है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। तो देखिए पहला एक्सप्रेशन आप देखिए क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर, फिर एक टू एक्स, फिर X square plus two X, ये सारे जो मैंने लिखे हैं 1 2 3 4 5, ये पांच के पांच, देखिए बीच में कॉमा है, ध्यान रखना, ठीक है, एक साथ मत समझना कोई कि पांच एक्सप्रेशन लिखे हैं, सारे क्या है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। तो आपने जो ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लिखी है, लिखा हुआ है एक्सप्रेशन ऑफ दिस फॉर्म, जो ये फॉर्म लिखी हुई है आर कॉल्ड पॉलिनोमियल, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, पॉलिनोमियल बोलते हैं, ठीक है। जो ये एक्सप्रेशन लिखे गए हैं इनको हम पॉलिनोमियल बोलते हैं। देखिए पॉली मतलब होता है मैनी, क्या होता है पॉली मतलब मैनी होता है, ठीक है। पॉलिनोमियल का मतलब पॉलिनोमियल, ठीक है, पॉली का मतलब यहां पे है मैनी से, और नॉमियल जो आगे दिख रहा है इसका मतलब है यहाँ पे टर्म से, क्या है टर्म, यानी कि जिसमें मैनी टर्म हो। अब मैनी मतलब वन टर्म भी हो सकता है, दो टर्म, तीन टर्म, इस तरह से हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारे पास है कि एक्सप्रेशन ऑफ दिस फॉर्म, इस तरह की जो फॉर्म होती है उसको हम पॉलिनोमियल कहते हैं इन वन वेरिएबल। ध्यान रखना वन वेरिएबल मतलब इसमें वेरिएबल कौन है, एक्स है, इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, आप चाहे तो वाई में भी लिख सकते हो, मतलब इसको आप वाई स्क्वायर लिख सकते हो, इस तरह का आप कर सकते हो। जैसे एक और लिख देता हूं मैं, चलिए आपके लिए Y square minus two, इस तरह का भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरह के भी आप लिख सकते हैं। जेड में भी हो सकता है, एस में भी हो सकता है, टी में भी हो सकता है। अब आप देख रहे होंगे इस पूरी इक्वेशन में एक्स के अलावा कोई नहीं है, मतलब वाई नहीं है, जेड नहीं है, केवल एक्स ही दिख रहा है। तो इसका मतलब ये वन वेरिएबल में है। अगर एक्स वाई अगर मिक्स हो जाए तो उसको हम टू वेरिएबल बोल देते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी वन वेरिएबल है, देखो इसमें भी एक्स है, एक्स है, एक्स, एक्स है, इसमें भी एक्स और इसमें वाई, ठीक है, मतलब एक ही है, सिंगल है वाई, वाई के साथ एक्स मिक्स नहीं है, ठीक है। तो या एक्स में होगा या वाई में या जेड में, लेकिन एक ही होगा, इसलिए हम इसको वन वेरिएबल बोलते हैं। वेरिएबल मतलब एक्स की वैल्यू हम यहाँ पे कुछ ना कुछ पुट कर सकते हैं, ठीक है। इन द एग्जाम्पल अबव, ठीक है, जो आपने एग्जाम्पल देखे हुए हैं, द वेरिएबल इज एक्स. अभी जो बोल रहा हूं मैं, वेरिएबल क्या है, एक्स, और इधर क्या ले लिया आपने, वाई, ठीक है, एक्स एंड आप वाई भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप वाई देखिए, किसी में एक्स ले लिया और किसी में मैंने वाई ले लिया, ठीक है। चलिए, similarly three y square plus five y, ये भी क्या है, पॉलिनोमियल है इन द वेरिएबल वाई. इसमें वेरिएबल कौन आ गया, देखिए वाई आ गया। अभी आपने वेरिएबल कौन लिया था, एक्स, यहाँ पे वाई था, अब एक और वाई ये भी आ गया, देखिए यहाँ भी वाई है, वाई है, यानी कि एक ही वेरिएबल है, दो नहीं है, मिक्स नहीं है। मिक्स मतलब ऐसे एक इक्वेशन नहीं है कि three x plus five y, क्योंकि अगर इस तरह की होगी तो इसको हम क्या बोलेंगे, टू वेरिएबल बोल देंगे। इसको क्या बोल देंगे, टू वेरिएबल, ठीक है। ऐसी मान लीजिए ऐसा आता है तुम्हारे पास, तो ये भी टू वेरिएबल में, वन वेरिएबल मतलब एक्स में ही रहेगी इक्वेशन या फिर वाई में ही रहेगी, ठीक है। And t square plus four is a polynomial in the variable t, इसमें वेरिएबल कौन है, टी है, ठीक है। ऐसी मैंने कहा जेड में भी हो सकता है, एस में भी हो सकता है, ठीक। अब छोटे छोटे बातें समझते हैं, हालांकि आपको पता होंगे, लेकिन फिर भी एक Basic Concept के लिए हम थोड़ा बता देते हैं। इधर पॉलिनोमियल है और उस पॉलिनोमियल में कितने टर्म्स हैं वो बता रहे हैं, ठीक है। हम जैसे पॉलिनोमियल है केवल एक्स स्क्वायर, तो इसमें केवल एक ही टर्म है और टर्म कौन है, यही है, खुद ही है एक्स स्क्वायर। टू एक्स है, इसमें भी एक ही टर्म है, यानी कि खुद ही है टू एक्स। इसमें कितने टर्म्स है, दो, x square and two x. देखिए एक्स स्क्वायर और टू एक्स दो टर्म है, इसमें कितने टर्म है, वन टू थ्री एंड फोर, तो एक दो तीन चार, तो चार टर्म इसमें हो गए। देखिए माइनस एक्स स्क्वायर भी ले लिया, ठीक है, हमने माइनस एक्स स्क्वायर मतलब माइनस भी ले लिया हमने। वन टू थ्री, इसमें कितने टर्म है, one two three, three terms है, क्लियर है। तो इनको टर्म्स बोलते हैं कि कितने टर्म्स किसी पॉलिनोमियल में है, बहुपद, ठीक है, बहुत सारे टर्म्स हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल में। क्या होता है डिग्री? देखिए डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल किसे कहते हैं, द हाईएस्ट पावर. देखिए क्या लिखा हुआ है, the highest power of the variable, की जो वेरिएबल की हमको पता है वेरिएबल तो वन वेरिएबल ही है, मतलब इक्वेशन या तो एक्स में होगी या वाई में होगी, ठीक है। तो उसमें जो हाईएस्ट पावर होगी किसकी, ऑफ द वेरिएबल की, इन अ पॉलिनोमियल, किसी पॉलिनोमियल में, as the degree of the polynomial, उसी को क्या कहते हैं हम, डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल कहते हैं। क्लियर है, उसको हम डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल कहेंगे। क्या कहा, degree of polynomial, the highest power of the variable, जो हाईएस्ट पावर होगी, देखिए इसमें हाईएस्ट अकेला है, इसमें टू, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई, टू हो गई। इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, वन, आप वन बोल सकते हैं, ठीक है। इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है, तो इसकी डिग्री टू हो गई। इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है, देखिए टू पावर भी है वेरिएबल की, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन है, और यहाँ पे कुछ भी नहीं मतलब आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, एक्स की पावर जीरो, क्योंकि देखिए एक्स की पावर जीरो का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, वन। किसी की पावर भी अगर जीरो हो जाए तो उसका वैल्यू हमेशा क्या होता है, वन होता है। तो जैसे यहाँ पे सेवन है तो आप सेवन और एक्स की पावर जीरो लिख दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इट मीन्स सेवन एक्स की पावर जीरो कितना होता है, वन ही होता है। एक्चुअली ये सेवन ही है, लेकिन हम समझने के लिए सेवन के पीछे ऐसा लगा देते हैं कि भाई एक्स की पावर जीरो, इसका मतलब पावर क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। देखिए पहले थ्री पावर थी, फिर टू पावर, फिर वन और फिर जीरो पावर, ठीक है। तो इसमें डिग्री कितनी कहलाएगी, थ्री कहलाएगी, क्योंकि according to definition the highest power of the variable, ठीक है, in a polynomial is called degree of the polynomial. इसमें कितनी डिग्री है, देखिए टू है, क्योंकि हाईएस्ट पावर टू है, इसमें वन पावर, इसमें आप जीरो पावर लिख सकते हैं, ठीक है, अगर चाहते हैं तो, ऐसा कोई जरूरी भी नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखिए कुछ एग्जांपल ले रखे हैं वैसे मैंने पॉलिनोमियल, ये एक पॉलिनोमियल है वन टू थ्री फोर, ठीक है, एक दो तीन और चार, मैंने कुछ पॉलिनोमियल ले लिए, ठीक है। इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, सेवन, तो इसलिए सेवन इसकी डिग्री हो जाएगी। इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है वेरिएबल, इसमें वाई है तो सिक्स पावर है, सिक्स हो जाएगा। इसमें वेरिएबल कौन है, एक्स, तो हाईएस्ट पावर फाइव, ठीक है। इसमें वेरिएबल कौन है, वाई है, तो हाईएस्ट पावर एट, क्लियर है। तो इस तरह से आप डिग्री बता सकते हैं वेरिएबल की। चलिए नेक्स्ट आते हैं, इसमें समझते हैं कॉफिशिएंट क्या होता है, ठीक है। पॉलिनोमियल में each term of a poly polynomial की जो हर एक टर्म होता है, ईच टर्म मतलब मैंने कहा पॉलिनोमियल जितना बड़ा होगा उसमें एक एक को क्या कहते हैं हम, टर्म्स बोलते हैं। जैसे कि इसमें कितने टर्म्स हैं, एक दो तीन ऐसे करके, ठीक है, आई बात समझ में। हालांकि ये टू वेरिएबल में ध्यान होना, एक्स वाई, क्लियर है। तो हर एक टर्म का जो पॉलिनोमियल है हैज अ कॉफिशिएंट, उसका क्या होता है, कॉफिशिएंट होता है। जैसे एक पॉलिनोमियल मैंने ये ले ली, ठीक है, ये आपको एक पॉलिनोमियल दिख रही है ये पूरी, ठीक है। इसमें कितने टर्म्स हैं, one two three four, four terms है। इसकी डिग्री क्या है, थ्री है, क्योंकि हाईएस्ट पावर कितनी है, देखिए हाईएस्ट पावर आपकी थ्री है, इसलिए इसकी डिग्री थ्री हो जाएगी, क्लियर। चलिए तो इसमें हर एक टर्म क्यों कह रहा है, each term of a polynomial has a coefficient, ठीक है, हर एक टर्म का कॉफिशिएंट होता है। जैसे कि कोई बोलेगा एक्स क्यूब है, एक्स की पावर कितना है, थ्री है, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर थ्री इज माइनस वन। अब वन कहां से आया सर, भैया अगर वन लगा दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब अगर आप इसको वन लगा दोगे आगे तो कुछ फर्क पड़ेगा, वन के इंटू किसी भी करो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका कॉफिशिएंट क्या हो गया, माइनस वन हो गया, ठीक है। ऐसी एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या हो गया भाई, coefficient of x square that is four, coefficient of x that is seven, and minus two क्या है फिर सर, माइनस टू किसका कॉफिशिएंट है, एक्स की पावर जीरो। जैसा भी मैंने कहा था ना कि एक्स की पावर जीरो का वैल्यू क्या होता है, वन। तो भाई अगर मैं सेवन को क्या लिख दूं, सेवन को लिख दूं सेवन एक्स की पावर जीरो, कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि इसका वैल्यू कितना होता है, वन। देखिए वन होता है इसका वैल्यू, ठीक है। तो ऐसी देखिए इस लास्ट को हम माइनस टू को क्या लिख सकते हैं, इस माइनस टू को लिख सकते हैं हम ऐसे माइनस टू और x की पावर जीरो कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि x की पावर जीरो एक्चुअली होता कितना है, वन, तो एक्चुअली वही होगा, वो माइनस टू ही होगा। लेकिन समझने के पर्पज से कि जो माइनस टू है वो किसका कॉफिशिएंट है, x की पावर जीरो का कॉफिशिएंट है, ठीक है। किसका है, x की पावर जीरो का कॉफिशिएंट है। चलिए आ गया होगा सर में इतना। अब आते हैं कांस्टेंट पॉलिनोमियल कि सर अगर हमारे पास केवल टू लिखा हुआ है, माइनस फाइव लिखा हुआ है, सेवन लिखा हुआ है, एट है, नाइन, इनको क्या बोलेंगे, तो इनको हम कांस्टेंट पॉलिनोमियल बोलते हैं। और अगर जीरो लिखा हुआ तो उसको हम क्या बोल देंगे, जीरो पॉलिनोमियल। क्लियर है, आई बात समझ में भाई। इनको तो बोलते हैं हम वेरिएबल टर्म्स, इसको बोलते हैं कांस्टेंट टर्म लास्ट वाले को। तो अगर कांस्टेंट नंबर दिख जाए कोई भी, ठीक है, real value number, that is a constant polynomial. और अगर जीरो हो गया तो जीरो पॉलिनोमियल। चलिए अब हमें जो मेन मेन समझने वाली बातें हैं वो क्या है, कुछ एक दो जो मैंने लिखी हुई है मेन मेन जो तुम्हें जरूरत पड़ेगी उसी को हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे। देखिए लीनियर पॉलिनोमियल, अब लीनियर पॉलिनोमियल किसे कहते हैं, देखिए लीनियर पॉलिनोमियल उसे कहते हैं a polynomial of a degree one is called linear polynomial, जिसमें डिग्री कितनी होगी, वन होगी। देखिए यहाँ पे इसकी डिग्री कितनी है, वन है। भाई वन कैसे है भाई, टू एक्स माइनस थ्री लिखा हुआ ना मैंने, देखिए टू एक्स माइनस थ्री, इसमें वेरिएबल कौन है खुद बताइए। देखिए एक्स ही तो है इसमें वेरिएबल, ये थ्री तो क्या है इसमें कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट टर्म, वेरिएबल एक्स है, इसकी पावर कितनी है, वन है, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी भाई, इसकी जो डिग्री हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी वन। कितनी डिग्री हो जाएगी, वन डिग्री हो जाएगी। क्लियर है बातें। चलिए यहाँ पे भी वन डिग्री है, यहाँ पे भी वेरिएबल कौन है इस पॉलिनोमियल में, वाई है, इसकी पावर कितनी है, वन है। यहाँ पे भी एक पॉलिनोमियल है, इसमें x की पावर कितनी है, वन है। ये एक पॉलिनोमियल है, इसमें वेरिएबल कौन है, z है, इसकी पावर कितनी है, वन। ये एक और पॉलिनोमियल है, इसमें वेरिएबल कौन है, x, इसकी पावर वन। तो जब डिग्री, डिग्री का मतलब पावर, जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है that is one is called linear polynomial, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। देखिए क्वाड्रेटिक का मतलब दो से लगाया जाता है, दो मतलब टू, ठीक है। क्वाड्रेटिक का मतलब किससे लगाया जाता है, टू से लगाया जाता है कि क्वाड्रेटिक मीन्स टू, यानी कि जिसमें डिग्री कितनी होगी, टू है लिखा हुआ है, पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री टू। तो देखिए यहाँ पे वेरिएबल कौन है, देखिए इस पूरे पॉलिनोमियल में x है। अब इसमें हाईएस्ट पावर कौन है, टू है, तो इसलिए डिग्री कितनी हो गई, टू, इसलिए ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ऐसी यहाँ पे देखिए ये भी एक हमने पॉलिनोमियल लिखा हुआ है, इसमें वेरिएबल कौन है, y, इसकी जो हाईएस्ट पावर है वो कितनी है, टू है, तो इसलिए ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, ठीक है। और ऐसी इसमें भी देखिए एक पॉलिनोमियल है, इसमें z है, इसमें वेरिएबल z है, इसकी हाईएस्ट पावर टू है, इसलिए ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। एक और पॉलिनोमियल लिखा हुआ ये, इसमें वेरिएबल कौन है, x, ठीक है, इसकी हाईएस्ट पावर टू है, इसलिए ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। चलिए ला इसमें अगला देखते हैं हम, अगला है देखिए इसमें क्यूबिक पॉलिनोमियल। कैसा, क्यूबिक पॉलिनोमियल, यानी कि क्यूबिक पॉलिनोमियल यानी कि क्यूब, क्यूब का मतलब थ्री से होता है, ठीक है। तो a polynomial of degree three, जिसकी डिग्री थ्री होगी, ठीक है। तो एक पॉलिनोमियल ये लिखा हुआ देखिए, इसमें वेरिएबल x है, इसकी पावर थ्री है, x यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ पे भी देखिए हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है, यहाँ पे भी हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है, तो इसलिए ये क्या है, क्यूबिक पॉलिनोमियल है। चलिए आगे बढ़ते हैं आ रहा होगा शायद में। आगे देखिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है मैंने, इसको आपने ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। क्या, general form of quadratic polynomial की हम एक जनरल फॉर्मूला क्या बनाएँ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, जिसको हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोल पाए, बोल सके, ठीक है। एक जनरल फॉर्मूला क्या बनेगा, तो any quadratic polynomial in x, अगर हम x में बात कर रहे हैं, ठीक है, आप y चाहते हैं वेरिएबल, आप y भी रख सकते हैं, फिलहाल x है कोई दिक्कत नहीं है। एनी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इन x, वो x में अगर हम दिखा रहे हैं, इज ऑफ द फॉर्म, वो किस फॉर्म में होती है, देखिए वो इस फॉर्म में होती है आपकी, किसकी, a x square plus b x plus c की फॉर्म में होती है, ठीक है। A x square plus b x plus c किस फॉर्म में होती है, A x square plus b x plus c की फॉर्म में होती है। ए बी सी क्या है, रियल नंबर, मतलब इनकी जगह आप नंबर रख सकते हो, जैसे कि मैंने ए की जगह मान लिया मैंने टू रख दिया, बी की जगह मैंने मान लीजिए क्या रख दिया, थ्री रख दिया, सी की जगह मान लीजिए मैंने क्या रख दिया, वन, ठीक है। इस तरह से A B C, A B C क्या है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है, टू थ्री वन रख दिया, आप चाहो तो कुछ भी रख दो, अपॉन में भी रख सकते हो क्योंकि अपॉन वाले भी रैशनल नंबर होते हैं, रियल नंबर होते हैं, क्लियर है। तो A B C real number है। और आगे बड़ी कंडीशन है, ठीक है, a does not equal to zero, भाई ए जीरो नहीं हो सकता, क्यों, अगर ए जीरो हो गया मान लीजिए, अगर ये जीरो हो गया तो जीरो इंटू किससे होगी, ये पूरा कितना हो गया, जीरो। अब देखिए इक्वेशन क्या बनी है आपकी ये, तो अब इसको आप क्वाड्रेटिक नहीं बोल सकते, क्यों, क्योंकि इसमें ये तो खत्म हो गया, अब इसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर कितनी है, वन है, ठीक है, इसलिए आप इसको क्या नहीं बोल सकते हो, क्वाड्रेटिक नहीं बोल सकते। इसीलिए कह रहा है ए का वैल्यू जीरो नहीं हो सकता। हाँ बी सी जीरो हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब अगर मैं इसमें वन हटा दूं तो अभी भी ये क्वाड्रेटिक रहेगा, अगर मैं इसमें थ्री एक्स हटा दूं अभी भी ये क्वाड्रेटिक रहेगा। लेकिन अगर मैंने इसमें यही हटा दिया, ए वाला, इसी को हटा दिया, तो अब ये क्वाड्रेटिक नहीं रहा, अब क्या हो गया, ये लीनियर। क्या हो गया, लीनियर। ठीक है, चलिए अब ए, अगला टॉपिक आते हैं इसमें, कौन सा, general form of cubic polynomial. कैसा, क्यूबिक। तो क्यूबिक फॉर्मूला का क्या होगा, यही होगा, बस तीन पावर हो जाएगी हाईएस्ट, क्योंकि क्यूबिक में तीन पावर होती है। जनरल फॉर्म ये ए बी सी डी की जगह आप क्या रख सकते हैं, नंबर रख सकते हैं, कोई भी रियल नंबर, लेकिन वही कंडीशन ए जीरो नहीं होगा, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया तो ये पूरा जीरो, तो अब ये क्यूबिक नहीं रह के क्या होगा, ये टू पावर हाईएस्ट, यानी कि अब ये क्वाड्रेटिक हो जाएगी। क्या हो जाएगी, क्वाड्रेटिक हो जाएगी, इसका ध्यान रखना है, ठीक है। आप इनकी जगह मैंने कहा आप कुछ भी प्लेस कर सकते हो, real number A B C D, तो ये जनरल फॉर्मूला बन गया, ठीक है। आप याद करने का तरीका देखिए, A B C D, power भी देखिए, पहले थ्री पावर, फिर टू पावर, फिर वन पावर और फिर कुछ भी नहीं। ऐसे यहाँ पे याद करने का तरीका, क्वाड्रेटिक में सबसे बड़ी बड़ी पावर टू, फिर वन और लास्ट में कांस्टेंट टर्म, जैसे यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है। क्लियर है? एंड आई होप आपको ये वीडियो भी हमारी पसंद आई हो। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.